हेलो डियर फ्रेंड्स, आज हम एक महान शख्सियत से मिलेंगे जिनका 10 साल से ऊपर शिक्षा के क्षेत्र में एक्सपीरियंस है तथा ये मेरे सबसे प्रिय दोस्तों में से एक हैं। उनका नाम है श्री Vikram ji तथा आज उनसे जानेंगे कि छोटे बच्चों को किस तरह से टीच किया जा सकता है। नमस्ते Vikram ji, आप ये बताइए कि हम छोटे बच्चों को अच्छी तरीके से कैसे टीच कर सकते हैं?
नमस्कार जी। देखिए, सबसे पहले छोटे बच्चे जो होते हैं वो बहुत ही चंचल होते हैं।
हाँ जी।
उनका ध्यान हमेशा खेलने में ही लगा रहता है।
हम्म,
इसलिए आजकल ऐसे मेथड विकसित हुए हैं जिनको हम प्ले वे मेथड कहते हैं। उनसे हम बच्चों को अच्छी तरह से पढ़ा सकते हैं।
हम्म।
इससे खेल के द्वारा हम बच्चों को अधिक से अधिक पढ़ा सकते हैं और उनमें पढ़ाई के प्रति रुचि पैदा कर सकते हैं।
आपने 10 साल तक छोटे बच्चों को पढ़ाया है तथा उनको टीच किया है, उनके मन को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, उसको कैसे मोटिवेट किया जा सकता है education प्राप्त करने के लिए?
देखिए, बच्चे जो होते हैं, जो छोटे बच्चे हैं विशेष तौर पर, वो बड़े ही चंचल स्वभाव के होते हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
उनको जो है हमेशा ही उनका पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं होता।
हम्म।
कभी वो खेलने में इंटरेस्ट लेते हैं, कभी वो और एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में इंटरेस्ट लेते हैं। तो टाइम को ऐसे हमें डिवाइड करना पड़ता है कि कुछ टाइम खेल के द्वारा उन्हें पढ़ा दिया जाए, कुछ टाइम एक्स्ट्रा एक्टिविटी के द्वारा पढ़ा दिया जाए। इस तरह करके बच्चों का एक टाइम टेबल बनाना पड़ता है।
आजकल के जो यंग टीचर्स हैं, आप उनको क्या मैसेज देंगे कि वह किस तरह से अपने teaching के मेथड में चेंजेस लेके आएँ ताकि वे अच्छी तरीके से एक सफल teacher बन सकें?
मैं तो यही मैसेज देना चाहूँगा कि जितना हो सके बच्चों के लेवल पे जाके पढ़ाना चाहिए। कुछ टीचर्स होते हैं बहुत ही क्वालिफाइड होते हैं, जैसे पीएचडी वगैरह भी की होती है, तो उनको अपना लेवल नहीं देखना चाहिए, बल्कि बच्चों का लेवल देखना चाहिए। जितना हम बच्चों में मिक्स हो जाएंगे उतना ही हम अच्छी तरह से उनको पढ़ा सकेंगे।
एक लास्ट क्वेश्चन आपसे जानना चाहूँगा, कुछ बच्चे शरारती किस्म के होते हैं, आप उनको कैसे हैंडल करते हो?
देखिए, बच्चों को थोड़ा बहुत डांटना भी पड़ता है, क्योंकि बिना डांटे बच्चे कुछ शरारती जो होते हैं वो कंट्रोल में नहीं होते।
हम्म।
इसलिए थोड़ा बहुत बच्चों को घूरना भी पड़ता है।
तो आपने Vikram ji से जाना कि कभी कभी बच्चों को पनिशमेंट भी दी जाती है, पर जो हमारा वे होना चाहिए वो बच्चों को मोटिवेट करना होना चाहिए। Vikram ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप काउंटिंग education के प्लेटफॉर्म पे आए तथा हमारे व्यूअर्स को और रीडर्स को कुछ जानकारी दी।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आप।